Halo students, welcome back to the class. और आज के इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Factors and multiples के बारे में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये जानते हैं कि Factors and multiples कहते किसको हैं। When a number divided another number exactly, जब कोई नंबर किसी दूसरे नंबर को एग्जैक्टली डिवाइड करता है, मतलब कुछ भी रिमाइंडर नहीं बचता है, then the divisor is called factor. तो वो जो डिविजर होता है ना, वो क्या कहलाता है, उसका Factor कहलाता है। एंड जो डिविडेंड होता है वो उसका मल्टीपल कहलाता है। ठीक है, तो क्लियर हो गया कि Factor किसको कहते हैं, मल्टीपल किसको कहते हैं। तो एग्जाम्पल देकर के हम लोग देखते हैं यहाँ पे, जैसे कि एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। All factors, we know that five is divide fifteen exactly, we know that five divides fifteen exactly, मतलब कि फिफ्टीन में जब हम फाइव से भाग देंगे तो एग्जैक्टली फाइव थ्री ज़ फिफ्टीन, पूरा पूरा ये कट गया है ना। इसका मतलब क्या हो गया, that is five is a factor of fifteen, है ना। इसका मतलब हो गया कि five is a factor of fifteen, और इसका मतलब ये भी हुआ कि fifteen is a multiple of five, fifteen is a multiple of five. तो एक चीज से दो चीजें हमने निकाली, मतलब एक डिवाइड यहाँ पे दिया और इससे पता चल गया कि फाइव जो है वो फिफ्टीन का Factor है और फिफ्टीन जो है वो फाइव का मल्टीपल है। तो यही दोनों चीजें समझानी थी कि Factor एंड मल्टीपल कहते किसको है, है ना। अब सेकेंड एग्जाम्पल एक लेते हैं और all factors of four are one, जैसे कि आपको क्वेश्चन में पूछ दिया ऑल Factors ऑफ फोर, फोर के ऑल Factors लिखने बोल रहे हैं तो आप क्या लिखोगे, वन टू एंड फोर, क्योंकि वन से पूरा पूरा भाग लग रहा है फोर में, टू से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है फोर एंड फोर से हो रहा है, उसके अलावा तो और सारे अंक तो इससे बड़े हैं तो उससे डिवाइड तो होने से रहा है ना। तो ये हो गया। अगर इसी तरह से आपको बोले ऑल Factors ऑफ सिक्स, सिक्स के सारे Factors को लिखने के लिए बोले तो क्या होगा, वन टू थ्री एंड सिक्स, है ना। वन से कंप्लीटली डिवाइड हो रहा है, टू से हो रहा है, थ्री से डिवाइड हो रहा है एंड सिक्स से हो रहा है, इसके आगे नहीं डिवाइड हो रहा है। तो ये सब इसके क्या हो गए, Factors हो गए, है ना। तो अब कुछ प्रॉपर्टीज, कुछ गुण जानते हैं Factors के। प्रॉपर्टीज ऑफ Factors, ठीक है। तो क्या क्या प्रॉपर्टीज इसका होता है, सबसे पहला होता है कि one is a factor of every number, one is a factor of every number, that means one जो होता है प्रत्येक नंबर का Factor होता है, जितने भी नंबर्स होते हैं सबका Factor वन होता है। नेक्स्ट है every non zero number is a factor of itself, जितने भी नॉन जीरो नंबर होते हैं is a factor of itself, मतलब वो खुद के Factors होते हैं। अब नॉन जीरो नंबर किसको कहते हैं ये समझ में आना जरूरी है। मतलब वैसे कोई भी नंबर जो कि जीरो के इक्वल नहीं हो, ठीक है, वो नॉन जीरो नंबर कहलाता है, है ना। तो जितने भी नॉन जीरो नंबर हैं वो खुद उसके एक Factors हुए। ये सेकेंड बात हो गई। थर्ड क्या हो गया, a factor of a non zero number is less than और इक्वल टू द नंबर। एक Factors जो नॉन जीरो नंबर का होगा वो या तो इससे छोटा होगा या फिर उस नंबर के बराबर होगा, उससे बड़ा नहीं होगा। जैसे कि एग्जाम्पल में भी हमने देखा कि फोर के ऑल Factors लिखने हैं तो ये वन फोर से छोटा है, टू फोर से छोटा है और फोर फोर के बराबर है, उसके अलावा कोई भी Factors इसका नहीं है। तो यही चीजें यहाँ पे समझानी थी। फोर में क्या आ जाएगा, one is the only number having one factor namely itself. One जो है वो सिर्फ एक ओनली नंबर है जिसमें सिर्फ वन Factors होते हैं, है ना। वन का तो एक ही Factors होगा ना, सिर्फ वन होगा। उसके बाद आता है every non zero number other than one has at least two factors namely one and itself. मतलब कि वन को छोड़ के जितने भी नंबर्स होते हैं उसके कम से कम दो Factors जरूर होते हैं। एक क्या होता है, एक वन होता है और एक दूसरा क्या होता है, इटसेल्फ, वो नंबर खुद। यहाँ पे वन को छोड़ने की बात कर रहा है, वन को छोड़ के जितने भी अदर्स नंबर हैं उसके बारे में बताया जा रहा है, है ना। तो बढ़ते हैं आगे। एंड लास्ट जो सिक्स नंबर इसका पॉइंट है, every non zero number is a factor of zero. जितने भी नॉन जीरो नंबर हैं वो जीरो के Factors हैं ही, है ना। Every non zero number is a factor of zero. Clear हो गया ये चीज, ये प्रॉपर्टीज। ये तो Factors की प्रॉपर्टीज हुई। अब थोड़ा सा हम लोग मल्टीपल के प्रॉपर्टीज के बारे में जानते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ multiples, तो इसके प्रॉपर्टीज में देखते हैं। फर्स्ट में क्या हो जाएगा, every number is a multiple of one. जो प्रत्येक नंबर होते हैं ना, number is a multiple of one, वो वन के तो मल्टीपल होते हैं, कोई भी नंबर है वो उससे तो वन से मल्टीप्लाई कर ही सकते हो, है ना। वन के मल्टीपल मतलब वन से किसी भी नंबर में भाग दो तो पूरा पूरा कटना ही कटना है, जो कि नॉन जीरो नंबर नहीं है, है ना। तो ये हो गया। सेकेंड है every number is a multiple of itself. Every number is a multiple of itself. हाँ, प्रत्येक नंबर खुद का तो मल्टीपल होता ही है, जैसे फोर है तो फोर का मल्टीपल फोर भी होता है, है ना, और वन भी होता है। वही चीज यहाँ फर्स्ट में बोल रहा है। और सेकंड में फोर का मल्टीपल फोर हो गया, फाइव का मल्टीपल फाइव हो गया, सिक्स या टू थाउजेंड का मल्टीपल टू थाउजेंड खुद हो गया, है ना। तो ये चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। थर्ड है every non zero multiple of a non zero number is greater than और इक्वल टू द नंबर. जितने भी नॉन जीरो नंबर होते हैं ना, उसका जो मल्टीपल होता है नॉन जीरो नंबर का ग्रेटर होता है या फिर इक्वल होता है उस नंबर के। जैसे कि मल्टीपल ऑफ टू अगर आपको निकालने के लिए बोल दे मल्टीपल ऑफ टू, तो क्या क्या हो जाएगा? टू खुद होगा पहले, फोर होगा, सिक्स होगा, एट होगा, टेन होगा, ई टी सी आगे जितने भी आप ले जाओ, है ना। And clearly each one of them is equal to greater than equal to, ये जितने भी दो चार छः आठ दस बारह जितने आगे जाएँगे ये क्या है, क्लियरली ये ग्रेटर भी है और इक्वल टू टू हो सकते हैं, मतलब बराबर भी हो सकते हैं और उससे बड़ा भी हो सकता है, है ना। तो ये चीजें यहाँ पे बताई जा रही हैं। फोर में क्या है, we can find as many multiples of a non zero numbers as we want. हम लोग जितने मन उतने multiples किसी भी नॉन जीरो नंबर्स के निकाल सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे अगर देख लें कि टू है तो उसका two four six eight ten twelve fourteen sorry fourteen sixteen eighteen twenty twenty two, मतलब कहीं तक भी, सॉरी आप लोग को दिख नहीं रहा, एक सेकेंड, हाँ कहीं तक भी आप निकाल सकते हो इसे, है ना। इन्फिनिटी मेनी कितने भी सारे आप इसको निकाल सकते हो। और फाइव जो लास्ट इसके प्रॉपर्टीज हैं वो है zero is a multiple of every number. Zero जो है वो प्रत्येक नंबर का मल्टीपल होता है। Zero is a multiple of every number, है ना। तो इस तरह से हमने देखा कि प्रॉपर्टीज ऑफ Factors देखे, Factors कैसे निकाले जाते हैं वो हमने देखा, एंड प्रॉपर्टीज ऑफ multiples देखे। दैट मीन्स अगर क्वेश्चन में हमें multiples निकालने के लिए बोला जा रहा है तो हम उसे आसानी से निकाल सकते हैं। अब इसमें तो कहीं से कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और ये इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, बहुत सारे एग्जाम्स में भी आपको देखने को मिलेंगे एंड क्लास में भी तो रहते ही हैं इस तरह के क्वेश्चंस। तो आई थिंक आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Factors क्या होते हैं एंड multiples क्या होते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट video में।